नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, Vastushastra का एक और ज्ञानवर्धक वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। Vastushastra को बेहतर ढंग से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि अधूरा ज्ञान सदैव घातक होता है। दोस्तों, नए साल के प्रथम दिन लोग अपने घरों को सजाते हैं। कुछ लोग अपने घर या दफ्तर को Vastushastra के अनुसार डेकोरेट करते हैं। Vastushastra में घर की सजावट के लिए कई वास्तु सम्मत चीजों के बारे में बताया गया है। माना जाता है इन चीजों को घर में सजाने से वास्तु दोष दूर होता है, जिसके परिणाम स्वरूप घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। दोस्तों, Vastushastra में मोर पंख को सुख समृद्धि का संकेत माना जाता है। मान्यता है कि मोर पंख को घर में रखने से परिवार खुशहाल रहता है। तो आइए दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानते हैं कि नए साल के पहले दिन अपने घर में मोर पंख को कैसे रखें जिससे घर में खुशहाली आए और पूरे साल जमकर पैसा आए। तो दोस्तों, बने रहिए वीडियो के अंत तक। जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। दोस्तों, Vastushastra और धार्मिक मान्यताओं के अनुसार मोर पंख में सभी देवी देवताओं का वास होता है। यही वजह है कि मोर पंख को घर में रखना शुभ माना गया है। इसके अलावा Vastushastra की मान्यता के अनुसार घर में मोर पंख रखने से सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बढ़ता है। मोर पंख को हमेशा दक्षिण पूरब दिशा में रखने से घर में सकारात्मक ऊर्जा और सुख शांति का वास होता है। वहीं दोस्तों, Vastushastra में बताया गया है कि फजूल खर्ची पर लगाता है लगाम। कई लोग फजूल खर्ची से परेशान रहते हैं। ऐसे लोगों के हाथ में पैसा आते ही पानी की तरह बह जाता है। यही वजह है कि फजूल खर्ची पर रोक लगाने के लिए मोर पंख बेहद कारगर है। मान्यता है कि इसे सही दिशा में घर में रखने से फजूल खर्ची में लगाम लग सकता है। दोस्तों, वहीं Vastushastra में बताया गया है कि रिश्तों में आती है मिठास। वास्तु जानकारों की माने तो मोर पंख को घर में रखने से पति पत्नी के बीच का रिश्ता काफी मधुर रहता है। अगर किसी वजह से पति पत्नी के बीच बराबर मनमुटाव रहते हैं तो ऐसे में उनके लिए मोर पंख मददगार साबित हो सकता है। रिश्ते में मधुरता और प्यार बरकरार रखने के लिए बेडरूम में पूरब दिशा की दीवार पर मोर पंख को टांगना अच्छा माना जाता है। इससे दोस्तों बच्चों की पढ़ाई में भी मन लगा रहता है।
वहीं दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में कहा गया है कि अगर कुंडली में काल सर्प दोष है तो इससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपने बेडरूम में तकिए के नीचे मोर पंख रखना चाहिए। मान्यता है ऐसा करने से धीरे धीरे काल सर्प दोष से मुक्ति मिलने लगती है। यही वजह है कि Vastushastra और ज्योतिष शास्त्र में मोर पंख को इतना अधिक महत्व दिया जाता है। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने आपको मोर पंख से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण और नॉलेजेबल जानकारी दी। आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए good bye. Thanks for watching my video. और दोस्तों, आप सभी लोगों को wish you very happy new year.